Guys, it's me Mohammad Azan khan back in screens. आज जो हमारा लेक्चर है वो chapter number four Covalent bonding chemistry में। तो पिछला टॉपिक जो था वो हमारा chapter number four ionic bonding था केमिस्ट्री में, और आज जो है Covalent bonding है। तो सबसे पहले Covalent bonding का डेफिनेशन। Covalent bonding का जो डेफिनेशन है वो ये है कि it is the mutual sharing of electrons. Of electrons between two atoms. कितने भी एटम्स हो सकते हैं, लेकिन it is the mutual sharing of electrons. तो Covalent bonding जो है ये शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। क्यों म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होती है? ताकि हर एटम जो है वो स्टेबल हो सके। तो इस वजह से स्टेबल होने के लिए वो एक, एक दूसरे के बीच में म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं, जिसे कहते हैं Covalent bonding. Covalent bonding का जो डेफिनेशन हो गया, अब Covalent bonding के फर्दर हमारे पास थ्री टाइप्स हैं। टाइप्स टाइप्स Covalent bonding की सबसे पहले टाइप जो है वो हमारे पास है single covalent bond. Bond single covalent bond जो है वो हमारे पास किस तरह बनती है? सिंगल Covalent bond, ये नाम से सिंगल Covalent bond, यानी हमारे पास अ बॉन्डिंग फॉर्म बाय जिसमें एक, जिस बॉन्डिंग में हमारे पास सिंगल पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो, इसको हम कहते हैं सिंगल पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। अब सिंगल पेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन को तो मैंने आपको जुबानी समझा, अब इसको मैं आपको एग्जांपल्स के तौर पे समझाता हूँ। सिंगल Covalent bond की एग्जांपल मैं आपको बताऊँ तो वो है एच टू, यानी दो हाइड्रोजन। ये दो हाइड्रोजन है हमारे पास, एक ये हाइड्रोजन और एक ये हाइड्रोजन। अब अगर आपको पता है कि सिंगल Covalent bond की एग्जांपल, तो आपने ये वाली एग्जांपल दी थी सिंपली सी। ये हाइड्रोजन है, इसने अपना इलेक्ट्रॉन्स इसको दे दिया, इस वाले हाइड्रोजन को, और इसने ये हाइड्रोजन, इसने अपना इलेक्ट्रॉन इस हाइड्रोजन को दे, दे दिया स्टेबल होने के लिए। अब इसमें आप देख सकते हैं कि इसने भी अपना एक इलेक्ट्रॉन दिया और इस, इस हाइड्रोजन ने भी अपना एक इलेक्ट्रॉन दिया, यानी हमारे पास सिंगल पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हुई है। आप देख सकते हैं सिंगल पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन की हमारे पास शेयरिंग हुई है। तो ये हमारे पास एग्जाम्पल है सिंपली सिंगल Covalent bond की। और अब आते हैं हम डब सेकंड टाइप्स की, जिसको हम कहते हैं double covalent bond. Double covalent bond, double covalent bond भी नाम से कि डबल है, तो मतलब इसमें हमारे पास a bonding form by pairing, uh, sharing of two pairs of electrons, तो इसको हम कहते हैं डबल Covalent bond. यानी जो वो, वो पेयरिंग, वो म्यूचुअल शेयरिंग जिसमें हमारे पास टू पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन की शेयर हो, तो वो हमारे पास डबल Covalent bond कहलाती है। अब इसका एग्जांपल मैं आपको दूँ तो हम ले लेते हैं ऑक्सीजन को, यानी ओ टू को।
ये भी हमारे पास ऑक्सीजन है, ये भी हमारे पास ऑक्सीजन है। ऑक्सीजन के outer most electron, outer most shell में हमारे पास सिक्स इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो एक वन टू थ्री फोर और ये हमारे पास हो गया फाइव सिक्स, ये वन टू, ये थ्री फोर, ये फाइव सिक्स। अब अगर ये एक दूसरे के बीच में शेयरिंग करें तो ये हमारे पास डबल Covalent bond होगा, यानी ये भी अपने दो इलेक्ट्रॉन इसको देगा और ये वाले भी अपने दो इलेक्ट्रॉन इस वाले को दे देगा। इसको मिटा देते हैं, सही है, इसको हम मिटा देते हैं। इसने भी अपनी दो इलेक्ट्रॉन इस, इस ऑक्सीजन को दिए और इस ऑक्सीजन ने भी अपनी दो इलेक्ट्रॉन इसको दिए अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए, यानी स्टेबल होने के लिए। तो ये हमारे पास ये देख सकते हैं कि डबल Covalent bond है, यानी टू पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हुई है। यानी ये आप देख सकते हैं कि एक पेयर ऑफ ये हो गया और दूसरा पेयर हमारे पास ये हो गया, तो हमारे पास टू पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हुई है। और अब इसके इस, इस, इस ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन्स अगर हम गिने तो one two three four five six और सेवन एट, तो हमारे पास इस ऑक्सीजन के भी एट इलेक्ट्रॉन्स पूरे हो गए और इसके भी हमारे पास एट इलेक्ट्रॉन्स पूरे चुके हैं। तो मतलब इन दोनों के बीच में हमारे पास टू पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हुई थी, इसको हम कहते हैं डबल Covalent bond. अब हम तीसरे की, तीसरा हमारे पास डेफिनेटली क्या हुआ, triple covalent bond. Triple covalent bond, triple covalent bond. अब इस ट्रिपल Covalent bond में हमारे पास आप देख सकते हैं कि ट्रिपल है, मानी ट्रिपल, तो हमारे पास ट्रिपल Covalent bond, तो ये हमारे पास आप देख सकते हैं ट्रिपल Covalent bond मतलब इसमें हमारे पास थ्री पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है, यानी वो बॉन्ड जिसमें हमारे पास थ्री पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो तो वो हमारे पास ट्रिपल Covalent bond कहलाती है। अब इसमें हम आपको अभी, अ, इसका एग्जांपल दूँ तो हम लेते हैं एन टू को, यानी नाइट्रोजन को, एन टू, ये भी हमारे पास नाइट्रोजन है और ये भी हमारे पास नाइट्रोजन है। अब इसमें हमारे पास ट्रिपल Covalent bond कैसी होगी, यानी ये वाला नाइट्रोजन है, हम सबको पता है कि नाइट्रोजन के आउटर मोस्ट शेल में हमारे पास फाइव इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो दो इलेक्ट्रॉन्स बाहर रह जाएंगे और ये तीन इलेक्ट्रॉन इसको देगा, इस वाले नाइट्रोजन को शेयरिंग करेगा, और ये इसके भी आउटर मोस्ट में दो रह जाएंगे और ये इस नाइट्रोजन को तीन इलेक्ट्रॉन्स दे देगा, शेयर करेगा यानी। तो अब इन दोनों के बीच में हमारे पास ट्रिपल Covalent bond भी है। कैसे ट्रिपल Covalent bond है, क्योंकि इस नाइट्रोजन ने भी अपने तीन इलेक्ट्रॉन इसको दिए और इस वाले ने भी अपने थ्री थ्री इलेक्ट्रॉन्स इस वाले नाइट्रोजन को दिए जो है स्टेबल होने के लिए, अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए। तो अगर इस नाइट्रोजन के इलेक्ट्रॉन्स हम देखें तो one two three four five six seven eight तो इसके भी हमारे पास ऑक्टेट कंप्लीट हो गया और ये भी हमारे पास शेयरिंग करके इसने खुद को स्टेबल कर लिया। तो इन दोनों के बीच में हमारे पास ट्रिपल Covalent bond है। कैसे ट्रिपल Covalent bond? क्योंकि इसने भी अपने तीन इलेक्ट्रॉन दिए, ये और ये। तो आप देख सकते हैं इसमें हमारे पास three three pairs of electron की शेयरिंग हुई है। ये था हमारे पास types of electron covalent bonding के, ये तो टाइप्स थे। अब टाइप्स के अलावा आपको सिर्फ पेपर में टाइप्स तो नहीं पूछे जाएंगे ना कि Covalent bonding के सिर्फ टाइप्स बता दो। Covalent bonding के रिलेटेड आपको क्वेश्चंस भी आएंगे। किस तरह के क्वेश्चंस आपको आएंगे कि आप define the covalent bonding between, describe मतलब स्ट्रक्चर बनाएं covalent bonding between C O two carbon dioxide, दूसरा आएगा आपको फ़र्ज को सी एच फोर, सही है ना। तो इस तरह के आपको क्वेश्चंस आएंगे Covalent bonding के। मैं इसी के एग्जांपल आपको बता देता हूँ कि इन दोनों को फ़र्क आपको अगर ये दो आपको आ जाएं पेपर में, तो आपने इन दोनों को Covalent bonding, आपको इन दोनों के स्ट्रक्चर कैसे बनाने, मतलब Covalent bonding आपकी स्पीच में कैसे बनाने। तो इस टाइप्स को मैं रब कर देता हूँ। जिस तरह मैंने पहले बात की कि पेपर में आपको सिर्फ टाइप्स के क्वेश्चन नहीं देंगे कि आप सिर्फ टाइप्स को डिस्क्राइब करें Covalent बॉन्ड के, आपको इस तरह क्वेश्चन दिए होंगे कि आपने for example C O two C H four की तरह इस तरह के आपको दिए होंगे कि इसके बीच में आप Covalent bonding को शो करें। तो फर्स्ट फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास है C O two. Carbon dioxide में सबसे पहले हम कार्बन का स्ट्रक्चर बनाते थे। कार्बन के आउटर मोस्ट में हमारे पास टू इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, फोर सॉरी फोर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। और ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट में हमारे पास सिक्स इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ये हमारे पास ऑक्सीजन है और हमारे पास दो ऑक्सीजन है ना, ओ टू है तो हमारे पास दो ऑक्सीजन है, तो ये ऑक्सीजन हमारे पास है। अब मैंने कार्बन का भी अलग सा बना दिया, ऑक्सीजन का भी अलग सा बना दिया, दो ऑक्सीजन है तो दो ऑक्सीजन का भी अलग सा बना दिया। अब आपने इन इन दोनों को इस कार्बन के साथ मिला देना है। ये कार्बन है ना, तो सबसे पहले कार्बन, कार्बन के ऊपर टू इलेक्ट्रॉन, नीचे भी टू इलेक्ट्रॉन्स। अब ये ऑक्सीजन जो है इस, इसको कितने चाहिए मतलब पूरा होने के लिए, one two three four five six, इसको दो चाहिए। और इस कार्बन को कितने चाहिए, इसको फोर चाहिए। और ये फोर इलेक्ट्रॉन्स इसको कौन देगा, ये दो ऑक्सीजन देंगे। और इसको जो टू इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो कौन देगा, वो ये कार्बन देंगे। अब ये ऑक्सीजन जो है ये इन टू इलेक्ट्रॉन्स के साथ आ जाएंगे और ये जो ऑक्सीजन है ये इन टू इलेक्ट्रॉन्स के साथ आ जाएंगे। अब ऑक्सीजन के पास टोटल सिक्स इलेक्ट्रॉन्स हैं। ये ऑक्सीजन कार्बन को अब कितने चाहिए टोटल, तो कार्बन को फोर चाहिए, लेकिन टू इलेक्ट्रॉन्स, अब ये ऑक्सीजन तो पूरे के पूरे चार इसको नहीं दे सकता ना, ये दूसरा ऑक्सीजन भी तो इसको देगा। तो ये ऑक्सीजन जो है ये अपने टू इलेक्ट्रॉन्स इस कार्बन को दे देगा और ये भी ऑक्सीजन है ये भी अपने टू इलेक्ट्रॉन्स इस वाले कार्बन को दे देगा। तो ऑक्सीजन के पास टोटल सिक्स हैं, इसने दो इसको दे दिए, सही है। और पीछे इसके पास कितने रह गए? चार रह गए। अब ये ऑक्सीजन है, इसने भी अपने टू इलेक्ट्रॉन्स इस कार्बन को दे दिए, पीछे इसके पास कितने रह गए? चार रह गए, पीछे इसके पास चार रह गए। अब इस, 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 इस ऑक्सीजन ने भी कार्बन को टू इलेक्ट्रॉन्स दे दिए और कार्बन ने भी इसको अपने टू इलेक्ट्रॉन्स दे दिए। इस ऑक्सीजन ने भी कार्बन को टू इलेक्ट्रॉन्स दे दिए और कार्बन ने भी इसको टू इलेक्ट्रॉन्स दे दिए। किस लिए दिए? ताकि ये एक दूसरे के बीच में Covalent bonding करें और एक दूसरे को स्टेबल कर सकें। अब अगर कार्बन के इलेक्ट्रॉन्स को देखें हम तो one two three four five six और सेवन एट, कार्बन के हमारे पास ऑक्टेट कंप्लीट हो गए, कार्बन के पास अपने एट इलेक्ट्रॉन्स आ चुके हैं। ऑक्सीजन के देख लेते हैं, ऑक्सीजन के one two three four five six और सेवन एट, ऑक्सीजन के भी हमारे पास ऑक्टेट कंप्लीट हो गया, इस ऑक्सीजन का भी हमारे पास ऑक्टेट कंप्लीट हो गया, इसने भी अपने एट इलेक्ट्रॉन्स कार्बन के साथ बॉन्डिंग करके कंप्लीट कर लिए। ये हमारे पास एक स्ट्रक्चर बन गया है सी ओ टू का और इनके बीच में मैंने Covalent bonding को शो कर लिया है। लेकिन अभी इन दोनों के बीच में हमारे पास, तीनों के बीच में हमारे पास कौन सा टाइप ऑफ Covalent बॉन्ड है? थ्री टाइप्स मैंने आपको बताए, इन थ्री टाइप्स में से हमारे पास इस, इन, इन, इन तीनों में से कौन सा टाइप है? आप देख सकते हैं कार्बन ने भी इसको दो इलेक्ट्रॉन दिए, ऑक्सीजन ने भी इसको दो इलेक्ट्रॉन दिए, इस ऑक्सीजन ने भी दो इलेक्ट्रॉन दिए, कार्बन ने भी दो इलेक्ट्रॉन दिए, तो हमारे पास टू टू इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग हुई, तो मतलब इसमें हमारे पास डबल Covalent बॉन्ड है, डबल Covalent बॉन्ड, इसमें हमारे पास डबल Covalent बॉन्ड है, यानी दो दो इलेक्ट्रॉन्स की हमारे पास इसमें शेयरिंग हुई है। तो ये था हमारे पास सी ओ टू का, क्या आपने सी ओ टू के Covalent bonding को कैसे शो करनी है। अब हम आते हैं सी एच फोर की तरफ कि हमने सी एच फोर के Covalent bonding को कैसे शो करनी है। टू मिनट्स, ओके, डस्टर का गुम गया था तो मैंने इस वजह से ये ले लिया। अच्छा, अब इसको हम मिटा देते हैं, मैं आपको अभी सी एच फोर के बनाता हूँ। सी एच फोर को आपने कैसे शो करना है, C H four, C H four. अभी अगर आपको कहे कि सी एच फोर का बना के दो हमें, इसके बीच में हमें शो करो Covalent bonding, तो आपने इस तरह करना है कि सबसे पहले आपने कार्बन का, कार्बन तो मैंने बना दिया था one two three four, carbon, carbon के आउटर मोस्ट में हमारे पास फोर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। हाइड्रोजन कितने हमारे पास? फोर हाइड्रोजन है, इनको भी आपने देखना है। तो ये हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन के ऊपर हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन, ये हाइड्रोजन है, इस हाइड्रोजन के पास भी एक इलेक्ट्रॉन, ये हाइड्रोजन है, इस हाइड्रोजन के पास भी एक इलेक्ट्रॉन, इस तरह ये हाइड्रोजन है, इसके पास भी हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन। तो ये हमारे पास फोर हाइड्रोजन है और एक कार्बन है। इस तरह से आपने अलग अलग सबसे पहले बना दिया ताकि आपका माइंड क्लियर हो जाए इसके स्ट्रक्चर को बनाने के लिए। ये मैंने इस तरह इसलिए लिखा ताकि मैं ये हेल्प कर सके स्ट्रक्चर को बनाने में। कार्बन है, सबसे पहले इस कार्बन को इस तरह लिख देंगे, वन टू थ्री और ये फोर, इस तरह ही बना देंगे, सही है। उसके बाद हाइड्रोजन को इस तरह लिख देंगे, ये भी हाइड्रोजन हो गया हमारे पास, और ये भी हाइड्रोजन हो गया, ये भी हाइड्रोजन हो गया, और ये भी हमारे पास हाइड्रोजन हो गया, इस तरह का। ये जो हाइड्रोजन है हमारे पास, हर एक कार्बन को कितने चाहिए, फोर है इसके पास, फोर और चाहिए, और ये फोर जो और इलेक्ट्रॉन्स इसको चाहिए वो हमारे पास हाइड्रोजन इसको देगा। हाइड्रोजन जो है कार्बन के साथ म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स करेगा, यानी Covalent bonding करेगा, ताकि कार्बन जो है वो भी स्टेबल हो सके और हाइड्रोजन भी इसके साथ बॉन्डिंग करके स्टेबल हो सके। कार्बन, कार्बन का इलेक्ट्रॉन, कार्बन ने अपना इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन को दिया, हाइड्रोजन के पास भी तो अपना एक इलेक्ट्रॉन था, वो हाइड्रोजन ने भी अपना इलेक्ट्रॉन इस कार्बन को दे दिया, इस हाइड्रोजन ने भी अपना इलेक्ट्रॉन इस कार्बन को दे दिया, इस हाइड्रोजन ने भी अपना इलेक्ट्रॉन इस कार्बन को दे दिया, इस हाइड्रोजन ने भी अपना इलेक्ट्रॉन इस कार्बन को दे दिया। तो मतलब चारों हाइड्रोजन ने अपने चार चार इलेक्ट्रॉन्स, मतलब चारों हाइड्रोजन के पास चार चीज, four one electron one hydrogen के पास होता है ना, तो मतलब चारों हाइड्रोजन ने अपना एक इलेक्ट्रॉन, एक एक इलेक्ट्रॉन कार्बन को दे दिया, ताकि कार्बन हमारे पास स्टेबल हो सके और ये खुद भी स्टेबल हो सके। तो हमारे पास अभी कार्बन के इलेक्ट्रॉन्स हम गिनते हैं वन टू थ्री फोर और फाइव सिक्स सेवन एट। तो मतलब कार्बन जो है, कार्बन का ऑक्टेट हमारे पास कंप्लीट हो चुका है। कार्बन जो है, कार्बन ने अपने एट इलेक्ट्रॉन्स कंप्लीट कर लिए हैं, सही है ना। तो अभी इसके बीच में हमारे पास कौन सा, तो इस तरह जब एक एक हाइड्रोजन ने अपना इलेक्ट्रॉन कार्बन को दिया तो कार्बन ने अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर लिया, यानी कार्बन के हम गिन लेते हैं one two three four five six और सेवन एट। कार्बन ने हाइड्रोजन से एक एक इलेक्ट्रॉन लेके कार्बन ने अपना ऑक्टेट, ऑक्टेट कंप्लीट कर लिया। अब इसमें हमारे पास कौन सा टाइप्स ऑफ बॉन्ड है ये भी आपने बताना है ना कि Covalent bonding, इसमें हमारे पास कौन सा टाइप ऑफ Covalent बॉन्ड है। इसमें हमारे पास अगर देखें तो कार्बन ने भी अपना एक इलेक्ट्रॉन दिया है, हाइड्रोजन ने भी अपना एक इलेक्ट्रॉन दिया है, तो मतलब इसमें हमारे पास सिंगल सिंगल यानी सिंगल Covalent बॉन्ड हमारे पास हुई है, यानी सिंगल पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हुई है, तो ये हमारे पास सिंगल Covalent बॉन्ड है, Covalent बॉन्ड ये हमारे पास सिंगल Covalent बॉन्ड है, क्योंकि इसमें हमारे पास सिंगल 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 इलेक्ट्रॉन्स की हमारे पास सिंगल इलेक्ट्रॉन्स पेयर्स की हमारे पास शेयरिंग हुई है। तो ये हमारे पास, मैंने आपको ये भी बता दिया कि पेपर्स में आपने ये किस तरह आपने शो करना है इसके स्ट्रक्चर को, Covalent bonding के स्ट्रक्चर को आपने किस तरह शो करना है, यानी हमारे पास बॉन्ड्स के मॉलिक्यूल के मॉलिक्यूल में हमारे पास Covalent bonding किस तरह हुई है। और बाकी मैंने ये भी बता दिया कि टाइप्स कितने हमारे पास, थ्री टाइप्स हैं, टाइप्स के एग्जांपल्स भी मैंने दे दिए, टाइप्स को मैंने डिस्क्राइब भी कर लिया। और बाकी हमारा Covalent bonding का चैप्टर था, और इस तरह ये four chapter I think complete हो चुका है।